नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से। vehicle mechanic की आज MCQ की पांचवी क्लास है और इसमें आज हमारा टॉपिक है classification of vehicle and engine. हालांकि classification of vehicle and engine का एक पार्ट हो चुका है जो कि MCQ क्लास 4 के नाम से आपका आ, हुआ है, यानी कि इसके जस्ट पहले वाली वीडियो जो है वो आपकी classification of vehicle and engine से संबंधित है। तो आज हमारी ये MCQ की पांचवी क्लास है और classification of vehicle and engine की दूसरी क्लास है। तो चलिए आज हम देखते हैं, शुरू करते हैं। हमारा आज का पहला जो क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है फोर स्ट्रोक इंजन में एक बार निकास वाल्व खोलने के लिए कितने क्रैंक शाफ्ट रोटेशन की आवश्यकता होती है। ठीक है, आप ध्यान दीजिए कौन सा है, फोर स्ट्रोक इंजन यहाँ पर दिया गया है। फोर स्ट्रोक में कितने अगर हम यानी कि निकास वाल्व यानी कि एग्जिट वाल्व अगर खोलना हो, ठीक है, तो आप जानते हैं कि जब एक कंप्रेशन होता है आपका तो क्या होता है, आपका इनटेक होता है और सक्शन होता है, यानी कि इनटेक पोर्ट खुलता है और उसके बाद सक्शन होता है। फिर दूसरे में क्या होता है, पावर स्ट्रोक होता है और एग्जॉस्ट स्ट्रोक होता है ना। तो अगर यहाँ पर क्या खोलना, अगर आपका निकास वाल्व यानी कि एग्जॉस्ट वाल्व ओपन करना है तो आपको क्या करना होगा, कितने क्रैंक शाफ्ट के रोटेशन करने होंगे आपका यहाँ पर पूछा गया है। तो दो क्रैंक शाफ्ट के रोटेशन करने होंगे। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी ध्यान देंगे कि जो इंग्लिश मीडियम के हैं उनके लिए यहाँ पर हमने इंग्लिश मीडियम में यानी कि इंग्लिश का भी इसका बना के रखा हुआ है। आप यहाँ पर देख सकते हैं how many crank shaft rotation required to open exhaust valve one time in four stroke engine. ठीक है, यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी टू। दूसरा प्रश्न है, एक इंजन की यांत्रिक दक्षता क्या है, यानी कि what is the mechanical efficiency of an engine. किसी इंजन की यांत्रिक दक्षता या मैकेनिकल इफिशियंसी क्या होती है या उसका सूत्र या फॉर्मूला क्या होता है। आपके यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं B H P upon I H P into hundred. यहाँ पर ऐसे ये सारी की चीज़ें ऐसी लिखी हूँ जैसे B H P upon I H P और फिर इंटू हंड्रेड, इस तरह से यहाँ पर ये सारे फॉर्मूले लिखे हुए हैं। तो यहाँ पर जो आपका पहला ऑप्शन है क्या है, B H P upon I H P into hundred. दूसरा है B H P upon F H P into hundred. तीसरा ऑप्शन है I H P upon B H P into hundred और आपका ऑप्शन नंबर डी है F H P upon B H P into hundred. तो यहाँ पर जो आपकी किसी इंजन की जो मैकेनिकल इफिशियंसी होती है या यांत्रिक दक्षता होती है उसे हम B H P upon I H P into hundred से दर्शाते हैं, डिनोट करते हैं। यहाँ पर जो I H P है, I H P को हम बोलते हैं इंडिकेटेड हॉर्स पावर। इसका हमने शायद फुल फॉर्म आपको पिछले वीडियो में भी बताया था, लेकिन एक बार फिर से I H P को, I H P का मतलब होता है indicated horse power, बी एच पी का मतलब होता है ब्रेक हॉर्स पावर और एफ एच पी का मतलब होता है फ्रिक्शनल हॉर्स पावर। ठीक है, इनको भी आप ध्यान रखिएगा क्योंकि कभी-कभी होता है कि आपका शॉर्ट फॉर्म दे देगा और उसकी फुल फॉर्म भी पूछ लेगा। तो यहाँ पर दोनों ही चीज़ें आपको ध्यान देनी है। मैकेनिकल एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर है, B H P upon I H P into hundred, और इस और इन सबके आपको फुल फॉर्म भी ध्यान में रखने हैं। फिर अगला क्वेश्चन है आपका, इनमें से कौन सा इंजन कांस्टेंट वॉल्यूम साइकिल कहा जाता है? Which engine is the called as constant volume cycle? S I engine, C I engine, turbine engine या फिर भाप इंजन। जो आपका कांस्टेंट वॉल्यूम इंजन है वो एस आई इंजन है और एस आई इंजन को आप स्पार्क इग्निशन इंजन भी कहते हैं और जो स्पार्क इग्निशन इंजन होता है वो आपका पेट्रोल इंजन होता है। सी आई इंजन यानी कि कंप्रेशन इग्निशन इंजन होता है और इस यह आपका डीजल इंजन होता है सी आई इंजन। ठीक है, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, घर्षण अश्व शक्ति का सूत्र क्या है, यानी कि what is the formula of frictional horse power. यहाँ पर आपके ऑप्शंस हैं I H P minus B H P या I H P plus B H P, option number C है I H P upon B H P या option number D B H P upon I H P. यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो होगा I H P minus B H P, यानी कि इंडिकेटेड हॉर्स पावर में यदि हम ब्रेक हॉर्स पावर को माइनस करेंगे तो आपकी फ्रिक्शनल हॉर्स पावर या कह सकते हैं घर्षण अश्व शक्ति का फॉर्मूला आ जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा इंजन कांस्टेंट वॉल्यूम साइकिल कहा जाता है? ये शायद रिवीजन हो गया क्या इसका? कांस्टेंट वॉल्यूम साइकिल ये दोबारा आ गया है, यहाँ पर आपका ऐसा इंजन होगा। अगला क्वेश्चन है, किस कारण से हवा सिलेंडर हवा इंजन सिलेंडर में प्रवेश करती है, यानी कि जो हवा होती है वो इंजन सिलेंडर में क्यों प्रवेश करती है? Which cause the air enter into cylinder. Air filtering यानी कि जब हम एयर का फिल्टर करते हैं उसके द्वारा प्रवेश करती है, या फिर इंजन वैक्यूम यानी कि जब इंजन में वैक्यूम हो जाता है तब एयर जो होती है वो इंजन सिलेंडर में इंटर करती है। ऑप्शन नंबर सी है एसी ईंधन पंप दबाव या यानी कि एसी फ्यूल पंप प्रेशर या फिर कार्बोरेटर वायु हार्न का दबाव। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा engine vacuum, option number B. जब इंजन में इंजन में यानी कि सिलेंडर में वैक्यूम होगा उस टाइम पर फ्रेश एयर उसमें प्रवेश करेगी, इंटर करेगी। वैक्यूम का मतलब आप जानते हैं कि वहाँ पर कुछ भी नहीं होता है, यानी कि वहाँ पर जब खाली हो जाएगा कोई चीज़ यहाँ पर तो ये बाहर की जो एयर होगी वो यहाँ पर इंटर कर जाएगी। जब खाली होगा तभी, अगर यहाँ पर पहले से ही एयर होगी तो कैसे जाएगा कोई एयर, तो यहाँ पर वैक्यूम में एयर जाना जरूरी होता है।
अगला क्वेश्चन है, एक इंजन में विकसित शक्ति कौन सी है, यानी कि जो इंजन होता है उसमें कौन सी शक्ति उत्पन्न होती है। Which is the power developed in an engine. आपका ऑप्शन है B H P, I H P, F H P या फिर आर एच पी। यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा I H P indicated horse power. जो आपकी इंजन में शक्ति होती है, पावर होती है, वो कौन सी होती है, I H P indicated horse power होती है। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, कार के चेचिस के तहत त्वरित निरीक्षण के लिए कौन से उपकरण का उपयोग किया जाता है। Which equipment used for quick inspection under chassis of a car. Chassis के कार के लिए कौन सा इक्विपमेंट प्रयोग किया जाता है, स्टैंड, स्क्रू जैक, स्क्रू जैक या ट्रॉली जैक या इनमें से कोई नहीं। अब यहाँ पर राइट आंसर होगा trolley jack, option number C is right answer. अगला क्वेश्चन है, ऊष्मा क्या है, यानी कि जो हीट है, व्हाट इज हीट. Heat को क्या कहते हैं, टॉर्क है, फोर्स यानी कि बल है, या ऊर्जा एनर्जी है, या फिर वेलोसिटी है यानी कि वेग। ठीक है, तो यहाँ पर जो ऊष्मा है, ऊष्मा आपकी एक तरह की एनर्जी होती है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, फोर इंजन सिलेंडर के लिए थ्रो का कोण क्या होता है। What is the angle of throw for four cylinder engine. Four cylinder के लिए, फोर इंजन सिलेंडर के लिए थ्रो का कोण क्या होता है। यहाँ पर आपके ऑप्शन है sixty degree, one twenty degree, ninety degree या फिर वन एट्टी डिग्री। आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा वन एट्टी डिग्री आपका यहाँ पर राइट आंसर है। आपका अगला क्वेश्चन है, कंप्रेशन इग्निशन इंजन का कार्यचक्र क्या है। यहाँ पर सीआई इंजन पूछा है। ठीक है, सीआई यानी कि डीजल इंजन होता है। तो कंप्रेशन इग्निशन का कार्यचक्र क्या है, इसको इसके पहले हमने आपको बताया था। जो डी जो पेट्रोल इंजन होता है वो कैसा होता है, एसआई इंजन होता है। यहाँ पर कंप्रेशन इंजन पूछा है तो कंप्रेशन इग्निशन इंजन का आपका डीजल इंजन होगा, ऑप्शन नंबर ए। अब यहाँ पर आपका एक इंडिकेटर दिया गया और क्वेश्चन में पूछा गया है, दिए गए चित्र में इंडिकेटर का क्या नाम है। What is the name of the indicator. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो इंडिकेटर है ये है और इसका क्या नाम है। आपके ऑप्शंस हैं सीट बेल्ट संकेतक, एयर बैग संकेतक, ब्रेक संकेतक या फिर एबीएस इंडिकेटर। आप एक बार फिर से यहाँ पर इस इंडिकेटर को देखें, ये आपका एक कोई पर्सन व्यक्ति बैठा हुआ है, ये आपकी सीट है और यह क्या है। ठीक है, आपने देखा होगा कि कार वगैरह में यहाँ पर सीट होती है और जहाँ पर पर्सन बैठा रहता है उसके आगे एक एयर बैग रखा होता है। ठीक है, तो यह आपका जो इंडिकेटर है यह क्या इंडिकेट कर रहा है, एयर बैग संकेतक या air bag indicator, option number B. आपका अगला क्वेश्चन है, भारत में किस वर्ष हिंदुस्तान मोटर ने एम्बेसडर कार उद्योग की स्थापना की। Which year Hindustan Motors establish Ambassador car industry in India. 1900 में, 1925 में, 1960 में या 1980 में। आपका ऑप्शन है 1980, option number D is right answer.
अगला क्वेश्चन है, टीडीसी पर पिस्टन के ऊपर के स्थान का आयतन क्या कहलाता है? टीडीसी आपका यहाँ होता है यानी कि टॉप डेड सेंटर, और नीचे क्या होता है बीडीसी यानी कि बॉटम डेड सेंटर। तो टीडीसी के पिस्टन के ऊपर के स्थान का आयतन क्या कहलाता है? आप यहाँ पर जब मैंने आपकी पहले थ्योरी क्लास ली थी तो आप देखिए यहाँ पर एक पिस्टन लगा होता है, ठीक है, यहाँ पर पिस्टन और यहाँ पर टीडीसी और बीडीसी होता है। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि टीडीसी पर पिस्टन के ऊपर का स्थान यानी कि ये क्या है टीडीसी बीडीसी, तो ये वाला स्थान क्या कहलाता है आपका, ठीक है। तो we what is the volume of the space above the piston at TDC, swept volume, clearance volume, displace volume या फिर टोटल वॉल्यूम। आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number B, clearance volume. अगला क्वेश्चन है, भारी वाहन पार्किंग में किस प्रकार के ब्रेक का उपयोग किया जाता है? Which type of brake used in heavy vehicle parking? Hydraulic brake, यांत्रिक ब्रेक, विद्युत ब्रेक या फिर न्यूमेटिक ब्रेक। ठीक है, तो आपका क्या है, भारी वाहन ब्रेक में किस तरह का उपयोग किया जाता है? भारी वाहन में आपका यांत्रिक यानी कि मैकेनिकल ब्रेक का उपयोग किया जाता है। दोस्तों आज के लिए इतने ही क्वेश्चन थे। अब कुछ क्वेश्चन के साथ हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।